Hello students, welcome back to my channel, welcome back to a new video. Hopefully आप सब ठीक होंगे। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक होगा कि किस तरह से हम calculator को यूज़ करते हुए किसी भी नंबर का log या फिर antilog फाइंड कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, आप calculator से किसी भी नंबर का log या फिर antilogarithm फाइंड कर सकते हैं। आपको पता है कि नाइन्थ क्लास की चैप्टर नंबर थ्री में सारा चैप्टर ही logarithm पे डिपेंड करता है, उसमें हमने यही फाइंड करना है किसी भी नंबर का log या फिर antilog. तो उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप किस तरह से जल्दी से calculator से log फाइंड कर सकते हैं without using log table. Log table को यूज़ करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं होगी, जस्ट आपने calculator से log फाइंड करना है। सबसे पहले आप देख लें कि log मैंने यहाँ पर एक नंबर लेट किया है thirty two point three two six। आप यहाँ पर कोई भी नंबर ले सकते हैं जिसका आपने log फाइंड करना है। Log फाइंड करने के लिए आप सबसे पहले प्रेस करेंगे log और फिर जो नंबर होगा उसे प्रेस करेंगे which is thirty two point three two six और इक्वल को प्रेस करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा which is one point five zero nine five. तो हम लिखेंगे log of thirty two point three two six is equal to one point five zero nine five. यह आ गया हमारे पास log of thirty two point three two six। अब हमने फाइंड करना है antilog. Antilog फाइंड करना है three point five six two one का। ये भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, आपने जस्ट calculator लेना है और पहले आपने log फाइंड करने के लिए जस्ट log को प्रेस किया था और आपके पास उस नंबर का आंसर आ गया था। लेकिन यहाँ पर antilog फाइंड करना है, आप देख सकते हैं कि antilog का तो इसमें बटन नहीं है कोई भी, तो आपने क्या करना है कि शिफ्ट को प्रेस करना है। शिफ्ट को प्रेस करने के बाद log प्रेस करेंगे। अब आपको डिफरेंस नज़र आ रहा होगा कि अगर हमने शिफ्ट को प्रेस करके log को प्रेस किया तो हमारे पास टेन लिख कर आ रहा है, लेकिन अगर हम सिंपली log को प्रेस करेंगे तो हमारे पास log ही लिख कर आ रहा है। तो हमने antilog फाइंड करना है तो हम प्रेस करेंगे शिफ्ट log, then हम इंटर करेंगे number which is three point five six two one, three point five six two one और हमारे पास इस तरह से आंसर आएगा। लेकिन ये आंसर नहीं होगा, इस तरह से आपने बिल्कुल नहीं लिखना। मैं आपको बताती हूँ कि इसकी क्या ट्रिक है। आपने जस्ट पॉइंट से पहले जो नंबर आ रहे हैं फोर नंबर्स आपने लिख लेने हैं। ये देखें, ये यहाँ पर पॉइंट है, आपने लिखना है थ्री सिक्स फोर एट। सबसे पहले यहाँ लिख लेंगे थ्री सिक्स फोर एट। ये नहीं है antilog, ये नहीं आंसर हमारे पास। आंसर आएगा अब जब हम इसमें ऐड करेंगे वन। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसमें हमने ऐड क्यों किया है वन को, क्योंकि डिजिट जो है डेसिमल पॉइंट जो है उससे पहले जस्ट एक नंबर आ रहा है तो हमने वन प्लस कर दिया। अगर यहाँ पर टू होता और ये टू नंबर होते हैं, मतलब टू एंड थ्री दो नंबर है तो हम यहाँ पर ऐड टू करते। अगर यहाँ पर थ्री नंबर्स होते तो हम यहाँ पर थ्री ऐड करते, लेकिन यहाँ पर सिर्फ वन नंबर है तो हम इसको ऐड करेंगे थ्री सिक्स फोर एट plus one which is three six four nine. आपने जस्ट ये लिखना है, पॉइंट के बाद वाले डिजिट्स नहीं लिखने क्योंकि हमें फोर एक्यूरेट डिजिट्स मिल चुके हैं। थर्टी सिक्स फोर्टी नाइन और ये आ गया antilog ऑफ दिस नंबर। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, आप लोग ट्राई करें। और ये आपका टाइम कंज्यूमिंग नहीं है बिल्कुल भी। पेपर में अगर आप बैठे हैं तो जल्दी से Calculator निकाल कर आप antilog और log ले सकते हैं। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। Thank you.